Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग Polity के यानी उसमें भारतीय संविधान के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमारा एंड्रॉयड ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं और जो लोग हमारे चैनल से अब तक नहीं जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखिए, कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारी परीक्षाएं हैं जो रुकी हुई हैं, लेकिन आने वाले कुछ दिनों में परीक्षाएं फिर से अब शुरू हो जाएगी। जैसे कि आप सबको पता है, एसएससी ने भी अपना शेड्यूल जो है वो निकाल दिया है कि कब कब एग्ज़ाम होगा। इसी तरह से रेलवे का बाकी है और अदर स्टेट्स के भी जो भी एग्ज़ाम होने हैं तो वो भी अब धीरे धीरे शेड्यूल करेंगे इसको। तो चलिए आज का जो पहला प्रश्न है वो यहाँ पर हम लोग देखते हैं। भारतीय संविधान में प्रस्तावना, जिसको प्रियम्बल कहते हैं, तो प्रस्तावना का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। भारतीय संविधान में प्रस्तावना का विचार जो है वो किस देश के संविधान से लिया गया है। ऑप्शन यहाँ पर अमेरिका, फ्रांस, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, राइट आंसर इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर राइट आंसर होगा अमेरिका। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान में जो प्रस्तावना का विचार है वो कहाँ से लिया गया है, किस देश के संविधान से? अमेरिका के संविधान से। ठीक है, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर इसी से रिलेटेड है कि जो प्रस्तावना की भाषा है वह किस देश से ली गई है। भारतीय संविधान के जो प्रस्तावना की भाषा है वह किस देश से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया, रूस, आयरलैंड या फिर अमेरिका। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, ये जो भाषा ली गई है वो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। और इससे पीछे वाला जो क्वेश्चन था, भारतीय संविधान में प्रस्तावना का विचार किस देश के संविधान से लिया गया, तो उसका आंसर अमेरिका होगा। ठीक है, देखिए अमेरिका से बहुत सारे चीज़ लिए गए हैं, जैसे कि मूल अधिकार लिया गया है, न्यायिक पूर्णा न्यायिक जो पुनरावलोकन है वो लिया गया है, संविधान की सर्वोच्चता ली गई है। ये सारी चीज़ें यूएसए से यानी अमेरिका से ली गई है। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में सबसे ऊपर कौन है? अगर बात करें राजनीतिक व्यवस्था में जो सर्वोच्च है वो कौन है, यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं आपके सामने, संविधान, सर्वोच्च न्यायालय, संसद या फिर धर्म। तो देखिए भारतीय राजनीतिक व्यवस्था के अंदर जो संविधान को सबसे ऊपर रखा गया, तो याद रखना है भारतीय न्यायिक व्यवस्था में, राजनीतिक व्यवस्था में कौन सबसे ऊपर होगा? सबसे ऊपर होगा संविधान। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, न्यायिक समीक्षा की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? न्यायिक समीक्षा की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? America. Option number C America इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, अगला प्रश्न है, संघीय प्रणाली की विशेषता किस देश से प्रेरित है?
संघीय प्रणाली की विशेषता किस देश से प्रेरित है? ऑप्शन है अमेरिका, इंग्लैंड, कनाडा या फिर आयरलैंड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन के लिए right answer option number C Canada इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, संघीय प्रणाली की विशेषता कनाडा से ली गई है। अगला प्रश्न यहाँ पर हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है, न्यायिक समीक्षा यानी जुडिशियल रिव्यू की प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई है? सवाल पूछा जाता है अक्सर एसएससी रेलवे में आप देखेंगे ये क्वेश्चन पूछा जाता है, जुडिशियल रिव्यू यानी न्यायिक समीक्षा जो है वो किस देश से लिया गया है? तो न्यायिक शिक्षा, जो न्यायिक समीक्षा इसकी जो प्रणाली है ये किस देश से ली गई है? अमेरिका से। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा, अमेरिका। इसके बाद क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है, समवर्ती सूची किस देश के संविधान से लिया गया है? समवर्ती सूची आपने नाम सूचा सुना होगा, संघ सूची है, इस तरह से कई राज्य सूची है, समवर्ती सूची है। तो इसमें से पूछा गया है आपसे कि समवर्ती सूची किस देश के संविधान से ली गई है। तो राइट आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन यहाँ पर है फ्रांस, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला प्रश्न है, नीति निर्देशक तत्व। ये जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उसी को नीति निर्देशक तत्व कहते हैं। तो ये जो वर्ड है राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ये किस देश के संविधान से लिया गया है? इसमें राज्य जो है नीति बनाते वक्त इस चीज़ का ध्यान रखते हैं, इसके अंतर्गत ही काम करते हैं। तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व किस देश के संविधान से लिया गया है? रूस, इंग्लैंड, आयरलैंड या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो देखिए नीति निर्देशक तत्व जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा आयरलैंड, जो कि आप सबको पता होगा। इसका आंसर बहुत ही ईजी क्वेश्चन था ये और ये अक्सर एग्जाम में रहता है। तो आयरलैंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है आयरलैंड के संविधान से भारत में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, मौलिक कर्तव्य की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? मौलिक कर्तव्य की बात करें यहाँ पर तो किस देश के संविधान से ली गई है? ऑप्शन यहाँ पर है रूस, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और इंग्लैंड। ठीक है, रूस, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और इंग्लैंड। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रूस। मौलिक कर्तव्य की अवधारणा जो है रूस के संविधान से ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, विधि के समक्ष समता किस देश के संविधान से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, इंग्लैंड या फिर जापान। देखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर होगा इंग्लैंड। देखिए दो टर्म आता है, एक है विधि के समक्ष समता जो कि इंग्लैंड से लिया गया है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है इसी तरह से कि विधि को ही कानून कहते हैं, तो सवाल ऐसे भी पूछा जा सकता है कि कानून के समक्ष समता, यहाँ पर आप इसको कानून भी कह सकते हैं, तो कानून के समक्ष समता या विधि के समक्ष समता किस देश के संविधान से लिया गया है? इंग्लैंड से। ठीक इसी तरह से सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि कानून के समक्ष समान संरक्षण, ये दो अलग-अलग वाक्य हैं, इसको ध्यान रखिएगा। विधि के समक्ष समता और कानून के समक्ष समान संरक्षण।
एक प्रोटेक्शन की बात की गई है, एक कानून बनाते वक्त जो है लोगों का ध्यान रखते हुए कानून को बनाना है, उसके समानता की बात की गई है। तो दोनों में डिफरेंस है। यहाँ पर है कि कानून जब बनेगा तो हर व्यक्ति को ध्यान में रखते हुए ये बनेगा, यानी किसी भी विशेष जाति समुदाय को लेकर के एक स्पेशल किसी तरह का कानून, किसी को छोड़ दिया किसी को ले लिया, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये इसमें लिखा हुआ है। और इसके बाद जो कानून के समक्ष समान संरक्षण है वो मिलना चाहिए। जैसे कि कोई भी व्यक्ति इंडिया में है, नागरिक की बात नहीं की जा रही है, व्यक्ति लिखा हुआ होता है, व्यक्ति जो भी भारत में है, भारत की परिधि के अंदर है, भारत की सीमा के अंदर है, उसको कानून का जो संरक्षण मिलना चाहिए, प्रोटेक्शन मिलना चाहिए, वो ज़रूर मिलना चाहिए और उसमें किसी तरह का भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो वो एक अलग क्वेश्चन है, आगे हम लोग देखेंगे। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से याद रखिए, विधि के समक्ष या कानून के समक्ष समता अगर पूछा जाए तो ये लिया गया है इंग्लैंड से, ठीक। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के संशोधन की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? और यहाँ पर चार ऑप्शन है, अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका, रूस और इंग्लैंड। देखिए, संविधान संशोधन की प्रक्रिया यानी संविधान में जो संशोधन होता है उसके लिए जो प्रक्रिया को शामिल किया गया है वो किस देश से लिया गया है? तो आंसर यहाँ पर होगा दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद एक क्वेश्चन है, कानून के समक्ष समान संरक्षण, जो हमने अभी डिस्कस किया उस क्वेश्चन को यहाँ पर देखिए, कानून के समक्ष समान संरक्षण ये जो वाक्य है किस देश के संविधान से लिया गया है। इससे पहले था विधि के समक्ष समता, और ये वाला जो है वो जो कि इंग्लैंड से लिया गया था। ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अमेरिका से लिया गया। तो ध्यान रखना है ये अमेरिका से लिया गया है, दो अलग अलग चीज़ें थी जो आपको याद रखना है। अगला सवाल जो है वो आज का सवाल है जिसका जवाब आपको देना है, बहुत ही आसान सा सवाल है, मौलिक अधिकार का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? ठीक है, ये क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। मौलिक अधिकार का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है और आंसर इसका क्या हो जाएगा? चलिए मैं आंसर भी बता देता हूँ, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिन्होंने बताया है वो सही है। आ, आंसर देखिए अमेरिका इसका राइट आंसर हो जाएगा। मौलिक अधिकार का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर डी लिखा है या बता सोचा है वो ऑप्शन सही है उनका, ठीक है। इस तरह के कई ऐसे क्वेश्चंस थे जो इस वीडियो में डिस्कस करना जरूरी था, जैसे कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, संविधान संशोधन है, ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। संघात्मक व्यवस्था जो है वो कनाडा से लिया गया है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा मूल अधिकार के बारे में हमने आपको बताया, न्यायिक पुनरावलोकन जो है वो यूएसए से लिया गया है। इसी तरह से ब्रिटेन की से जो यानी ब्रिटेन से जो लिया गया वो संसदीय शासन व्यवस्था है। उसके बाद है एकल नागरिकता, एक सवाल पूछा जाता है, एकल नागरिकता कहाँ से लिया गया है, ठीक है, वो ब्रिटेन से लिया गया है, ये आपको याद रखना है। तो इस तरह के कई सारे क्वेश्चन हैं संविधान के स्रोत को लेकर के जो हमने इस वीडियो के अंदर डिस्कस। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you so much. आप सभी लोग का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।